इकाई दो इदगाह कहानी कहानी का श्रवन कीजिए रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद आज इद आई है कितना मनोहर, कितना सुहावना प्रभात है आज का सूर्य देखो कितना प्यारा, कितना श्रीतल है मानो संसार को ईद की बधाई दे रहा है गाउं में कितनी हलचल है इदगाह जाने की तयारिया हो रही है किसी के कुर्ते में बटन नहीं है पडोस के घर में सुई धागा लेने दोड़ा जा रहा है किसी के जूते कड़े हो गए है उनमें तेल डालने के लिए तेली के पास भागा जाता है जल्दी जल्दी बैलों को सानी पानी दे दे इदगाह से लोटते लोटते दोपहर हो जाएगी तीन कोस का पैदल रास्ता फिर सैकडो आदमियों से मिलना भेटना दोपहर के पहले लोटना असंबव है लड़के सबसे ज्यादा प्रसन है किसीने एक रोजा रखा है वह भी दोपहर तक किसीने वह भी नहीं लेकिन इदगाह जाने की खुशी उनके हिस्से की चीज है रोजे बड़े बूढों के लिए होंगे इनके लिए तो ईद है रोज ईद का नाम रटते थे आज वह आ गई अब जल्दी पड़ी है कि लोग इदगाह क्यों नहीं चलते उनकी अपनी जेबों में तो कुबेर का धन भरा हुआ है बार बार जेब में से अपना खजाना निकाल कर गिनते हैं और खुशो कर फिर रख देते हैं महमुद गिनता है एक, दो, दस, बारह उसके पास बारह पैसे हैं मौसीन के पास एक, दो, आठ, नौ, पंद्रह पैसे हैं इन ही अंगिनत पैसों से अंगिनत चीजे लाएंगे खिलोना, मिठाईयां, गेंद और जाने क्या-क्या और सबसे ज़्यादा प्रसन्न है हामीद गरीब सूरत दुबला पतला लड़का जिसका बाप गत वर्ष हैजे की भेट हो गया फिर एक दिन मा भी मर गई अब हामीद अपनी बूड़ी दादी अमीना की गोद में है और उतना ही प्रसन्न है हामीद के पाउं में जूते नहीं है सिर पर एक पुरानी टोपी है जिसका एक गोटा काला पड़ गया है फिर भी वह प्रसन्न है अभागीन अमीना अपनी कोठरी में बैठी रो रही है आज इद का दिन और उसके घर में दाना नहीं इस अंधकार और निराशा में वह डूबी जा रही है किसने बुलाया था इस निगोडी ईद को अमीना का दिल कचूट रहा है गाओं में बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे हैं हामित का बाप अमीना के सिवाए और कौन है उसे कैसे अकले जाने दे उस भीडभाड में बच्चा कहीं खो गया तो क्या होगा नहीं अमीना उसे यो न जाने देगी नन्ही सी जान तीन कोस चलेगा कैसे पैरों में चाले पड़ जाएंगे जूते भी तो नहीं है कुल दो आने पैसे बच रहे हैं तीन पैसे हामित की जेब में पांच अमीना की बटूए में यही तो बिसात है और इद का त्योहार अल्ला ही बेडा पार लगाए हामित भीतर जाकर दादी से कहता है तुम डरना नहीं अम्मा मैं सबसे पहले आऊंगा गाउं से मेला चला और बच्चों के साथ हामित भी जा रहा था कभी दोड कर आगे निकल जाता फिर किसी पेड के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करता हामित के पैरों में तो जैसे पर लग गए है वह कभी ठक सकता था बड़ी बड़ी इमारते आने लगी यह अदालत है यह कालेज है यह कला घर है आगे चले हलवाईयों की दुकानी शुरू हुई आज खूब सजी हुई थे इतनी मिठाईया कौन खाता है देखो न एक-एक दुकान पर मनो होंगी सहसा इदगा नजर आई इमली के गने व्रिक्षों की छाया है नीचे पक का फर्ष है उस पर जाजिम बिछी हुई है रोजेदारों की पंक्तियां एक के पीछे एक नजाने कहां तक चली गई है यहां कोई धन और कोई पद नहीं देखता इन ग्रामिणों ने भी वजू किया और पिछली पंक्ति में खड़े हो गए कितना सुन्दर संचालन है कितनी सुन्दर व्यवस्था हजारों सिर एक साथ सिजदे में जुक जाते हैं फिर सब एक साथ खड़े हो जाते हैं मानो ब्रातरुत्व का एक सुत्र समस्त आत्माओं को एक कड़ी में पिरोय हुए हैं नमाज खत्म हो गई, लोग आपिस में गले मिल रहे हैं, अब मिठाईयां और खिलोनों की दुकानों पर धावा होता है, ग्रामेडों का यह दल इस विशय में बालकों से कम उत्सा ही नहीं है, यह देखो हिंडोला है, एक पैसा देकर चड़ जाओ, कभी आसमान पर जाते हुए मालूम होता है, कभी जमीन पर गिरते हुए, यह चर्की है, लकड़ी के हाथी, घोड़े और उट चड़ों से लटके हुए हैं, एक पैसा देकर बैठ जाओ, और पच्चिस चक्करों का मजालों, महमूद, महसिन, नूरे और सम्मी इन घोड़ों पर बैठते हैं, हामीद दूर खड़ा है, तीन पैसे तो उसके पास है, अपने कोश का एक तिहाई, जरासा चक्कर खाने के लिए नहीं दे सकता, सब चर्खियों से उतरते हैं, खिलोने लेंगे, इधर दुकानों की कतार लगी हुई है, तरा तरा के खिलोने हैं, सिपाही और गुजरिया, राजा और वकील, बिष्टी और धोबिन, वाह, लगता है, अब बोलना ही चाहते हैं, महमूद सिपाही लेता है, खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला, कंधे पर बंदूक रखे हुए, मालुम होता है, अभी कवायत की ये चला आ रहा है, मौसीन को भिष्टी पसंद आया, कमर जुकी हुई, उपर मशक रखे हुए हैं, मशक का मुह एक हाग से पकड़े हु नूरे को वकील से प्रेम है, काला चौगा, नीचे सफेद अचकन, अचकन के सामने की जेब में घड़ी, सुनारी जंजीर, एक हाथ में कानून का पोथा लिये हुए, मालुम होता है, अभी किसी अदालत से जिरह या बहस के लिए चले आ रहे हैं, ये सब दो दो पैसों के खिलोने हैं, खामित के पास कुल तीम पैसे हैं, इतने महंगे खिलोने कैसे ले, खिलोना कहीं हाथ से छूट पड़े तो चूर चूर हो जाए, जरा पानी पड़े तो सारा रंग धुल जाए, ऐसे खिलोने किस काम के, उन्हें लेकर वह क्या करेगा, खिलोनों के बाद मिठ किसी ने रेवडियां ली है, किसी ने गुलाब जामुन, किसी ने सोहन हलवा, मज़े से खा रहे हैं, आमीद बिरादरी से प्रित्थक है, अभागे के पास तीन पैसे हैं, क्यों नहीं कुछ लेकर खाता, ललचाई आँखों से सब की ओर देखता है, मिठाईयों के बाद कुछ दुकाने लोहे की चीजों की हैं, कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की, लड़कों के लिए यहां कोई आकरशन नहीं है, वे सब आगे बढ़ जाते हैं, हामीद लोहे की दुकान पर रुख जाता है, कई चिम्टे रखे हुए हैं, उसे ख्याल आ आया दादी के पास चिम्टा नहीं है, तवे से रोटियां उतारती हैं, तो हाथ जल जाते हैं, अगर वह चिम्टा ले जाकर दादी को दे, तो कितनी प्रसंद नहोंगी, फिर उनकी उंगलियां कभी न जलेंगी, घर में एक काम की चीज हो जाएगी, खिलोने से क्या फाइ धर पहुचते पहुचते तूट फूट कर बरबाद हो जाएंगे, चिम्टा कितने काम की चीज है, रोटियां तवे से उतार लो, चुलहे में सेंक लो, कोई आग मांगने आए, तो चट पट चुलहे से आग निकाल कर उसे दे दो, अम्मा बेचारी को कहां फुरसत है कि बा हैं, देखो सब कितने लाल्ची हैं, इतनी मिठाईयां ली, मुझे किसीने एक भी न दी, उस पर कहते हैं, मेरे साथ चलो, मेरा यह काम करो, मेरा वह काम करो, अब अगर किसीने कोई काम करने को कहा, तो पूछूंगा, खाए मिठाईयां, आपका मुह सड़ेगा, फोडे चटोरी हो जाएगी, तब घर से पैसा चुडाएंगे और मार खाएंगे, अम्मा चिम्टा देखकर मेरे हाथ से लेंगी और कहेंगी, मेरा बच्चा, अम्मा के लिए चिम्टा लाया है, कितना अच्छा लड़का है, इन लोगों के खिलोनों पर कौन इने दुआएं देग मैं गरीब सही, किसी को कुछ मांगने तो नहीं जाता, उसने दुकानदार से पूछा, यह चिम्टा कितने का है, छे पैसे लगेंगे, हामिद का दिल बैठ कया, फिर भी बोला, ठीक ठीक बताओ, ठीक ठीक, पांच पैसे लगेंगे, लेना है तो लोन, नहीं तो चलते बनो हामिद ने कलेजा मजबूत करके कहा, तीन पैसे लोगे, और वह आगे बढ़ गया, ताकि दुकानदार की गुड़क यान न सुने, लेकिन दुकानदार ने गुड़क यान नहीं दी, बुला कर चिम्टा दे दिया, हामिद ने उसे इस तरह कंधे पर रखा, मानो है, फिर शान से अकरता हुआ, संगीयों के पास गया, मौसीर ने हसकर कहा, यह चिम्टा क्यों लाया बुद्धू, इसका क्या करेगा, हामिद ने चिम्टे को जमीन पर पटक कर कहा, जरा अपना भिस्दी तो जमीन पर गिराओ, सारी पसलिया चूर चूर हो जाएं बच्च हो गई, हाथ में ले लिया, फकीरों का चिम्टा हो गया, चाहू तो इससे मंजिरे का काम ले सकता हूँ, एक चिम्टा जमादू तो तुम लोगों के सारे खिलोनों की जान निकल जाए, तुम्हारे खिलोने कितना ही जोर लगाएं, मेरे चिम्टे का बाल भी बांका नहीं क बहादुर शेर है मेरा चिम्टा। सम्मी ने खंजरी ली थी। रभावित होकर बोला मेरी खंजरी से बदलोगे। दो आने की है। हामिद ने खंजरी की और उपेक्षा से देखा। बोला मेरा चिम्टा चाहे तो तुमारी खंजरी का पेट फाट डाले। बस एक चमडे की जिल्ली लगा दी। धब धब बोलने लगी। जरा सा पानी लग जाए तो खतम हो जाए। मेरा बहादुर चिम्टा आग में, आंधी में, तुफान में बराबर डटा रहेगा। चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया, लेकिन अब पैसे किसके पास धरे हैं? फिर मेले से बहुत दूर निकलाए हैं? धूप तेज हो रही है, घर पहुँचने की जल्दी है, बड़ों से जिद करें तो भी चिम्टा नहीं मिल सकता। हामिद है बड़ा चालात, इसलिए उसने अपने पैसे बचा रखे थे। और उने तीन तीन चार चार आने पैसे खर्च किये, पर कोई काम की चीज न ले सके। हामिद ने तीन पैसो में रंग जमा लिया, सच ही तो है, खिलोनों का क्या भरोसा, तूट फूट जाएंगे, हामिद का चिम्टा बना रहेगा बरसों। और उनके खिलोने बारी-बारी से हामिद के हाथ में आए, कितने खूबसूरत खिलोने थे। रास्ते में महमूद को भूख लगी, उसके बाप ने केले खाने को दिये, महमूद ने केवल हामिद को अपना साथी बनाया, उसके अन्यमित्र मुह ताकते रह गए, यह उस चिम लिया और मारे खुशी के उचली, तो मिया भिष्टी नीचे आ रहे और सुर्लोक सिधारे, मिया नूरे के वकील का अंत इससे भी ज्यादा गवरव मैं हुआ, वकील जमीन पर या ताक पर बैट नहीं सकते, उनकी मर्यादा का विचार तो करना ही होगा, दिवार में दो खुटिया गाड़ी गई, उन पर लकडी का एक पट्रा रखा गया, पट्रे पर कागस का एक कालीन बिचाया गया, वकिल सहब राजा भूच की भांती सिहासन पर विराजे, नूरे ने उन्हें पंखा जलना शुरू किया, अदालतों में खस की टट्टियां और बिजली के पंखे होते है, क्या यहां मामूली पंखा भी न हो, बांस का पंखा आया, और नूरे हवा करने लगा, मालूम हुए नहीं, पंखे की हवा से या पंखे की चोट से, वकिल सहब स्वर्ग लोक से मृत्यू लोक में आ रहे, और उनका माटी का चोला माटी में मि और वकिल सहब की अस्थियां धूरे पर डाल दी गई, अब मिया हामित का हाल सुनिये, अमिना उसकी आवाज सुनते ही दोड़ी, और उसको गोद में उठा कर प्यार करने लगी, सहसा उसके हाथ में चिम्टा देखकर वहचों की, बोली, यह चिम्टा कहां से लाया, मैंने म मूल लिया है, केई पैसे में, तीन पैसे दिये, अमिना ने च्छाती पीट ली, यह कैसा बेसमद लड़का है, कि दो पहर हुआ, कुछ खाया न पिया, लाया क्या, चिम्टा, सारे मेले में तुझे और कोई चीज न मिली, जो यह लोहे का चिम्टा उठा लाया, आमिद ने अपराधी भाव से कहा, तुम्हारी उंगलियां तवे से जल जाती थी, इसलिए मैंने लिया, बुढिया का क्रोध तुरंसनेह में बदल गया, बच्चे में कितना त्याग, कितना सदभाव, और कितना विवेक है, दूसरों को खिलोने लेते, और मिठाई खाते देख कर इसका मन कितना लल्चाया होगा, इतना जब्त, इससे हुआ कैसे, अमीना का मन गदगद हो गया, वह रोने लगी, दामन फैला कर हामिक को दुआएं देती जाती थी, और उसकी आँखों से आंसों की बड़ी-बड़ी बूंदे गिर जाती थी,